इस video में मैं आपको बताने वाला हूं friends कि आप अपने lava Mobile phone में custom Ringtone कैसे सेट कर सकते हैं। मतलब दोस्तों आप अपने फ़ोन के गाने, music या फिर audio को आप अपने Ringtone में कैसे लगा सकते हैं, इस video में मैं आपको बताने वाला हूं। चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए video को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए video शुरू करते हैं। इसके लिए आपको अपने lava Mobile phone के सेटिंग में जाना है और सेटिंग में जाकर देखिए यहाँ पर आपको आना होगा नीचे। नीचे आने पर आपको एक ऑप्शन मिलता है साउंड का, इस पर क्लिक करना है। फिर इसमें आपको नीचे आना है। नीचे आने पर ऑप्शन मिलेगा सिम वन Ringtone का, सिम टू Ringtone का। अब आप जिस भी सिम के लिए सेट करना चाहते हैं तो आपको उससे उस सिम पर क्लिक कर देना है। तो उस सिम पर क्लिक कर देंगे तो, तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले तो दोस्तों फ़ोन के दोस्तों डिफ़ॉल्ट Ringtone आ जाएंगे। मतलब जो दोस्तों मोबाइल में ऑटोमेटिक सेट रहता है Ringtone, वो Ringtone यहाँ पर आ जाएंगे। तो अगर आपको इनमें से सेट करना है तो आप इसको भी सेट कर सकते हैं। लेकिन देखिए अगर आपको अपने फ़ोन का कोई गाना, music या audio set करना है तब आपको Ringtone में आकर आपको यहाँ सबसे नीचे आना है। सबसे नीचे आएंगे तो आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ऐड Ringtone का। ऐड Ringtone पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद देखिए यहाँ पर दोस्तों आपके फ़ोन में दोस्तों जो जो भी audio होंगे, फाइल होंगे, वो यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। अगर नहीं मिलता है तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ थ्री लाइन पर क्लिक करना है, फिर आपको यहाँ audio पर क्लिक कर देना है। फिर जो भी audio file होंगे वो आ जाएंगे। मेरा एक अननोन नाम से audio file है तो हम इस पर क्लिक कर देंगे तो audio का ऑप्शन मिलेगा, हम इस पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे फाइल में जो audio था वो audio यहाँ पर आ जाएगा। तो इसी तरीके से आपके फाइल में जो भी audio, गाना या music है वो आ जाएगा। तो अब उसको सेट करने के लिए आपको दोस्तों एक बार उस audio पर देना है क्लिक कर। जब दोस्तों आप जो है उस audio पर क्लिक कर देंगे तो वो आपके दोस्तों इस दोस्तों Ringtone में दोस्तों आ जाएगा, मतलब कि दोस्तों ऐड हो जाएगा। अब चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये वाला audio इसमें ऐड हो चुका है, ये छोटी सी प्यारी सी। तो अब देखिए इसको सेट करने के लिए आपको क्या करना है कि दोस्तों आपके Ringtone में जो audio add हुआ है या फिर जिस audio को आपने ऐड किया है तो आपको उस audio को ढूंढकर उसको सेलेक्ट कर देना है। तो आपके फ़ोन में वही गाना का Ringtone set हो जाएगा या फिर वही audio ring Ringtone में लग जाएगा और फिर कॉल या और फिर कॉल आने पर वही Ringtone बजेगा। सो इस तरीके से आप जो है किसी भी audio, गाना या music को आप Ringtone में दोस्तों लगा सकते हैं अपने लावा के मोबाइल में। video पसंद आया है लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।